नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। सरकार की तरफ से एक योजना चलाई जा रही है जिसका नाम है राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना। इस योजना के तहत तीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता की जाती है। सीधे बैंक खाते में ये धनराशि ट्रांसफ़र की जाती है। जिन व्यक्तियों ने पहले ही इस योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन किया हुआ है, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नई लिस्ट 2024 की जारी हो चुकी है। इस नई लिस्ट में आपका नाम शामिल होना चाहिए। आप अपना नाम इस नई लिस्ट में कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं, वह तरीका इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। parivarik labh yojana के तहत जो नई लिस्ट जारी की गई है, उस लिस्ट में आप अपना नाम कैसे देख सकते हैं, वह तरीका हम आपको बता देते हैं। नई लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अपने मोबाइल फ़ोन से ही आप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। कैसे देखा जाता है वह तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं। तो जैसे हमने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है, आपको भी ओपन कर लेना है। यहाँ पर आने के बाद आपको लिखना है पारिवारिक, जी हाँ, parivarik parivarik labh yojana, जी हाँ, लिखकर आपको इसको सर्च करना है। अब जैसे हमने सर्च किया, सर्च होने के बाद देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा एन एफ बी एस लिख रहा है। ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पर ही आपको क्लिक करना। देखिए लिखा है राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना, तो इसी पर ही आपको यहाँ पर क्लिक करना है। हमने क्लिक किया और हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना, यानी कि नेशनल family benefit scheme. अब देखिए यहाँ पर होम का आइकन है, यहाँ पर आवेदन है, यहाँ पर विभागीय लॉगिन है, यहाँ पर रिपोर्ट है, यहाँ पर संपर्क सूत्र है, शासनादेश और सहायता। नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नया पंजीकरण यानी कि नया आवेदन करने हेतु यहाँ क्लिक करें। यदि कोई व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन करना चाहता है तो यहाँ पर क्लिक करके सबसे पहले पंजीकरण करना होता है, उसके बाद ही आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है। देखिए, राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना क्या है, किन व्यक्तियों के लिए यह योजना चलाई गई है, आवेदन करने के लिए किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है, क्या नियम बनाए गए हैं, पात्रता दस्तावेज। हमने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई गई है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। वहां पर क्लिक करके आप इस वीडियो यानी कि जो राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना है उसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में तो हम आपको जो नई लिस्ट जारी की गई है उसके बारे में बताने जा रहे हैं। यहाँ पर लिखा है रिपोर्ट, लिखा है देखिए रिपोर्ट। इस रिपोर्ट वाले आइकन पर हम क्लिक कर देते हैं, आपको भी क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद देखिए लिखा आ गया है जनपदवार लाभार्थियों का विवरण, जिनका बिल जनरेट हो चुका है। जी हाँ, जिनका बिल जनरेट हो चुका है उन्हीं का नाम इस लिस्ट में शामिल है। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक हमने किया और हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर वर्ष का चयन करें, क्लिक यहाँ पर आपको करना है। अब देखिए क्लिक करने के बाद जो लेटेस्ट लिस्ट है, सेशन है 2023-24 का ही है, तो इसी पर ये ऑटोमेटिक यहाँ पर क्लिक किया हुआ है। यदि आप पिछले साल की लिस्ट में नाम देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, उससे पिछले साल की में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो लेटेस्ट है वे आपको दिखाने जा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा भी है जनपदवार सारांश रिपोर्ट parivarik labh yojana. अब देखिए उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले हैं। अब सभी जिलों के नाम इस लिस्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें से जो भी आपका जिला होगा उसका आपको यहाँ से चुनाव करना है। ठीक है, हम यहाँ पर किसी एक ज़िले का चुनाव कर लेते हैं। आपको अपने ज़िले का चुनाव करना है। हमने क्लिक किया किसी एक पर, हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब देखिए यहाँ से जो आपको क्लिक करना है अपनी तहसील का, यहाँ पर क्लिक करके चुनाव करना है। जी हाँ, सबसे पहले आपको अपनी तहसील का चुनाव करना है अपने ज़िले के चुनाव करने के बाद। तो हम यहाँ पर किसी एक तहसील का हमने चुनाव कर लिया है। चुनाव होने के बाद देखिए फाइनेंशियल ईयर 2023-24 यहाँ पर लिखा भी आ चुका है। अब नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद देखिए कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनकी अभी बिल लिस्ट जारी नहीं हुई है, जहाँ पर आप देख रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जिनकी लिस्ट भी जारी हो चुकी है। यदि आपका जो ज़िला है या ब्लॉक है उनकी लिस्ट अभी जारी नहीं हुई है तो आप कुछ दिनों का इंतज़ार कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर इतने ब्लॉक है, इसमें से अब आपको अपने ब्लॉक का चुनाव करना है। तो हम किसी एक ब्लॉक का यहाँ पर चुनाव कर लेते हैं। आपको अपने ब्लॉक का चुनाव करना है। ब्लॉक का चुनाव होने के बाद अब देखिए यहाँ पर पंचायत का आपको चुनाव करना होता है। यहाँ पर पंचायत आप देख रहे हैं। अब देखिए इस ग्राम पंचायत में एक व्यक्ति हैं जिनको लाभ दिया गया है। यहाँ पर संख्या आप देख सकते हैं, यानी कि total bill total number of application for which bill is generate, यानी कि जिन व्यक्तियों का बिल जनरेट किया गया है उन यहाँ पर टोटल नंबर दिए गए हैं। तो इस पंचायत में एक व्यक्ति हैं जिनको तीस हज़ार रुपये का लाभ मिल चुका है। अब देखिए यहाँ पर इसमें तो तीन व्यक्ति हैं, तो एक को तीस मिले, तीस प्लस तीस और प्लस तीस और तीस, यानी कि तीन बारह प्लस तीस कीजिएगा, देखिए तीस हज़ार, ठीक है, और यहाँ पर तीस हज़ार, इसके बाद तीस हज़ार, टोटल हो चुके हैं नब्बे हज़ार रुपये, ठीक है। यहाँ पर आप नब्बे हज़ार रुपये देख सकते हैं, लिखा हुआ है नब्बे हज़ार रुपये। अब हम किसी एक पर यहाँ पर आ, क्लिक कर लेते हैं, ठीक है, किसी एक पर हमने इसका भी चुनाव कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आने के बाद अब गांव का जो नाम है वह आ चुका है यहाँ पर। तो यदि आप गांव की गांव पर क्लिक करेंगे, क्लिक नहीं हो पाएगा, या तो यहाँ पर क्लिक कीजिए या यहाँ पर क्लिक कीजिए। सबसे अच्छा तरीका है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए क्लिक होने के बाद कुछ लिस्ट में लाभार्थियों का नाम आ रहा है और किस आ, किसी की लिस्ट भी ओपन नहीं हो रही है। जिनकी लिस्ट ओपन नहीं हो रही है उन्हें कृपया कुछ दिनों का इंतज़ार करना होगा, लिस्ट में फिर वे अपना नाम भी देख देख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम इस पर यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। वैसे नौ व्यक्तियों को देखिए यहाँ पर दो लाख सत्तर हज़ार रुपये का लाभ मिल चुका है नौ व्यक्तियों को। अब एक को मिले हैं तीस हज़ार रुपये, लिखे हुए हैं यहाँ पर तीस हज़ार रुपये। हम यहाँ पर क्लिक करके एक बार देख लेते हैं क्या इन व्यक्तियों का नाम लिस्ट में आ चुका है या फिर नहीं। देखिए यहाँ पर इतना तो अभी लिस्ट अपडेट की गई है, क्लिक करके भी आगे देख लेते हैं। अब जैसे हमने क्लिक किया, देखिए क्लिक होने के बाद यहाँ पर आ गया है serial number, registration number, applicant number, application यानी कि जो लाभा यानी कि लाभार्थी हैं उनके हस्बैंड का या फादर का नाम, और यहाँ पर नेम ऑफ यानी कि डेड पर्सन, यानी कि जिन व्यक्तियों की यहाँ पर मृत्यु हुई है उनका नाम, यानी कि डेड पर्सन हस्बैंड फादर, इनका भी नाम, डेट ऑफ यानी कि जिस तारीख में मृत्यु हुई है वह तारीख, और यहाँ पर देखिए फॉर्म सबमिशन डेट यानी कि जिस तारीख में फॉर्म सबमिट किया था, एप्लीकेशन यानी कि relation of applicant with dead person, यानी कि जिन व्यक्तियों की मृत्यु हुई है उनका क्या संबंध है, तो इसमें भी यहाँ पर अपडेट अभी नहीं दिया गया है। देखिए यहाँ पर ये इस प्रकार की आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी जब यहाँ पर लिस्ट जो है अपडेट हो जाएगी। केवल इसमें लिस्ट अभी इतनी ही जारी हुई है 2023-24 की ही। यदि आप पुरानी लिस्ट देख पाएँ देखेंगे तो वह भी यहाँ पर आपको अपडेट मिलेगी। लेकिन जो अभी सेशन है 2023-24 का, वह कुछ ज़िलों की लिस्ट अपडेट हो पाई है, कुछ की अभी अधूरी है। तो यदि आपका लिस्ट में भी कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है तो कृपया आप कुछ दिनों का इंतज़ार कीजिएगा, जल्द ही आपका नाम भी इस प्रकार से लिस्ट में यहाँ पर शामिल आप देख पाएंगे। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।